प्रिय विद्यार्थी मित्रों, हम आठवीं कक्षा की संयुक्त हिंदी की जो पाठ्य पुस्तक है सुगम भारती, उसकी दूसरी इकाई का जो पांचवी कविता है संतवाणी, उसके संबंध में अधिक जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। इस संतवाणी में दो पद दिए गए हैं, एक संत मीराबाई का पद है और दूसरा तुलसीदास का पद है। हम संत मीराबाई के पद के पंक्तियाँ पढ़कर हमने उसकी जो कठिन शब्द है उसके अर्थों को भी देखा। आइए अब हम उसे सरल भाषा में समझने का प्रयास करते हैं। मीरा अपने पद में कहती है कि पग घुंघरू बांध मीरा नाची, मैं तो अपने नारायण की अपही हो गई दासी रे। मीरा कहती है कि मैं अपने पग में घुंघरू बांध कर नाची। पग यहाँ पर जो शब्द आया है उसका अर्थ होता है पैरों में, यानी मीरा अपने पैरों में घुंघरू बांध कर नाची। उसका कारण मीरा ये दिखाती है कि मैं अपने नारायण की यानी अपने प्रभु की, मीरा मीरा के जो नारायण है, जो प्रभु है वो श्री कृष्ण है, कन्हैया है। वो कहती है कि मैं अपने प्रभु की यानी श्री कृष्ण की आप ही दासी हो गई है। अब ही जो शब्द आया है, इस अब ही शब्द का अर्थ होता है स्वयं ही, यानी मीरा स्वयं ही अपने प्रभु की श्री कृष्ण की दासी हो गई है। और उसके इसी काम के कारण, इसी कार्य के कारण मीरा कहती है कि लोग मुझे बावरी कहने लगे हैं। जो शब्द बावरी यहाँ पर विद्यार्थी मित्र आया है उसका अर्थ होता है पागल, यानी लोग मीरा को पागल कहने लगे हैं। मीरा आगे और कहती है कि मेरे जो न्यात है वो मुझे कुलनासी कहने लगे हैं। यहाँ पर जो शब्द न्यात आया है उस न्यात का अर्थ होता है संबंधी, नातेदार। यानी मीरा कहती है कि मेरे जो रिश्तेदार है, जो नातेदार है, वो मुझे कुलनासी कह रहे हैं, यानी अपने कुल को कलंक लगाने वाली, अपने ख़ानदान को बर्बाद करने वाली कह रहे हैं। लेकिन मीरा कहती है कि मुझे इसकी कोई परवाह नहीं है, कोई चिंता नहीं है। आगे मीरा कहती है कि मुझे राणा जी ने मारने के लिए विष का प्याला भी भेजा, लेकिन मैं वो हंसते हंसते पी गई। उसके बाद जो है मैं हंसते हंसते जो पी गई, मुझे इसकी कोई परवाह नहीं, कोई चिंता नहीं है। क्यों? मीरा आगे कहती है कि मुझे मेरे जो नारायण है, मेरे जो प्रभु है, वो मुझे सहज ही मिल गए हैं। और मेरे प्रभु जो है वो गिरधर है। गिरधर के, गिरधर का अर्थ होता है पहाड़ को उठाने वाले। इसीलिए मीरा कहती है कि मुझे इसकी कोई चिंता नहीं है, मुझे मेरे जो प्रभु है गिरधर, वो मुझे सहज मिल गए हैं, इसलिए मुझे दुनिया की या जग की कोई चिंता नहीं है। आगे मीरा कहती है कि हे प्रभु, हम जब से बिछुड़े हैं मैंने एक पल भी चैन नहीं पाया है।
मुझे अभी भी तुम्हारे शब्द, तुम्हारे वचन जो है तो याद आते हैं, और वो वचन जो याद आते हैं उसके कारण जो है मुझे परेशानी होती है, मुझे चैन नहीं मिलता है। मुझे उस बिरहा के कारण जो है रातों को चैन नहीं है। मैं करवट बदल बदल कर मेरी रातें जो है तो बिताती हूँ। मीरा अपनी सहेली से, सखी से भी कहती है कि हे सखी, ये मेरी जुदाई, ये मेरी बिरहा का समय कब बीतेगा और कब मेरे प्रभु से मे, मेरी मुलाकात होगी। मीरा आगे ये भी कहती है कि हे प्रभु, तुम मुझे कब मिलोगे? ये जो बिरहा है, ये जो जुदाई का समय है, ये कब संपन्न होगा, कब ख़त्म होगा और कब तुम मुझसे मिलोगे? जब तक तुम मुझे नहीं मिलोगे मुझे एक पल भी चैन नहीं आएगा। मैं जब तुम्हारे वचनों को याद करती हूँ, तुम्हारे शब्दों को याद करती हूँ, तो मेरा सीना जो है सिहर उठता है, मुझे परेशानी होती है। और लोग मुझे जो है बुरे वचन कहते हैं, गलत वचन कहते हैं कि तो मुझे उसका कोई बुरा भी नहीं लगता है। आज मेरी हालत जो है इस प्रकार हो गई है, मुझे अब किसी की कोई चिंता नहीं रही है, मुझे बस तुमसे मुलाकात की फ़िक्र है, मुझे चिंता जो है वो तुमसे मुलाकात की है। और मैं जानती हूँ मेरे प्रभु कि जब तुम मुझे मिल जाओगे, जब ये बिरहा का समय संपन्न हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा, तुम मुझे मिल जाओगे तो मेरे जो दुख है वो सुख में बदल जाएंगे। जो आज मैं दुख सह रही हूँ वो मेरे दुख सब समाप्त हो जाएंगे, वो परेशानियाँ मेरी समाप्त हो जाएगी। मुझे बस चिंता आपसे मिलने की है। हे प्रभु, तुम मुझे कब मिलोगे और तुम्हारे मिलने के बाद मेरे जीवन में सुख ही सुख आ जाएगा।